पार्ट सेकंड की शुरुआत में हम ताजुन की डाई हार्ट तीनों फैंस को देखते हैं। यहाँ पर वो बात कर रही होती हैं कि जो रिम है, जो अभी न्यू लड़की आई है, वो आयरन के साथ रहती है, जिसे हम सबसे ज़्यादा हेट करते हैं। अब वो तीनों का हेट करना तो बनता ही है, because ताजुन आयरन को जो पसंद करता है वो इन तीनों को भाव नहीं देता। इन तीनों का गुस्सा सातवें आसमान पर तो वैसे ही पहुंच चुका था। यहाँ पर वो रिम को हंसते हुए भी देख रही थी। रिम यहाँ पर अपने फ्रेंड से बात करती है, तभी वो कहती है कि क्या तुम बहुत ही ज़्यादा अमीर हो या फिर तुम इस स्कूल के ओनर की बेटी हो। तभी रिम कहती है कि नहीं, वो मैं सिर्फ मैं ही हूँ, मैं कोई स्पेशल नहीं है। यहाँ पर उसकी फ्रेंड बताती है दरअसल तुम आयरन के साथ रूम शेयर कर रही हो, जो कि एक साल से अकेली रह रही है, वो भी अपने अकेले रूम में, पर तुम्हें उसके साथ रहने का मौका मिला, मतलब तुम कुछ स्पेशल हो। यहाँ पर रिम कहती है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, वो बस ऐसे ही नॉर्मल इंसान है। अच्छा, तो इसीलिए आयरन मुझसे काफ़ी वियर्ड तरीके से बिहेव करती है, because उसे अकेले रहने की आदत है, बट इट्स ऑल राइट, हम दोनों साथ में रहना सीख लेंगे। वो दोनों बातें कर रही होती है, तभी उसकी फ्रेंड कहती है कि देखो ताइजुन आ रहा है। इसके बाद वो उठकर ताइजुन को देखने के लिए होती है, तभी खाना लेकर उसे टकरा जाता है। ये दोनों एक दूसरे के ऊपर गिर जाते हैं। यहाँ पर ताइजुन के ऊपर सारा खाना गिर जाता है। इसके बाद रेम उससे सॉरी बोलती है और कहती है कि वो I am sorry, मेरी वजह से सब कुछ ख़राब हो गया। वो सारा खाना हटाने लगती है। ताइजुन कहता है कि इट्स ऑल राइट, कोई बात नहीं, तुमने थोड़ी जानबूझकर किया होगा। लेकिन उसकी डाई हार्ट फैन का तो दिल जल गया था। इसके बाद वो रिम को अकेले में अप्रोच करती हैं। यहाँ पर वो पानी डालकर उसे बुली करती हैं और कहती हैं तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारे प्रीशियस ताइजुन को टच भी करने की। ये तीनों से बुली कर रही होती हैं। तभी यहाँ पर रिम कहती है तुम तीनों का दिमाग खराब है क्या, मैं भी ताइजुन की फ़ैन हूँ, बट तुम तीनों तो कुछ ज़्यादा ही टॉक्सिक हो रही हो। ये रिम को एक स्टॉलकर कहकर भी बुलाती हैं, पर रिम ज़्यादा टॉलरेट नहीं कर पाती है। इसके बाद वो कहती है तुम तीनों के लिए अच्छा नहीं होगा अगर तुम तीनों ने और भी कुछ किया। इसके बाद वो यहाँ पर अपनी शर्ट हटाती है, तो यहाँ पर उसने अंदर ताइजुन की टी शर्ट पहनी थी, जो कि उसने कभी आयरन को दी थी, बट अब उसकी है। इसके बाद जब ये तीनों लड़कियाँ उस टी शर्ट को नोटिस करती हैं तो इसके बाद उनका गुस्सा और भी आगे बढ़ जाता है और कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ताइजुन की टी शर्ट पहनने की। इसके बाद वो उससे भिड़ जाती हैं और उसकी टी शर्ट ही लेने की कोशिश करते हैं। ताइजुन भी बगल में खड़ा है, इन तीनों की बातें सुन रहा होता है। तभी वो आवाज़ देता है कि तुम तीनों रुक जाओ यहीं पर। इसके बाद वो तीनों मुड़कर देखती हैं तो यहाँ पर ताइजुन खुद था। तभी वो कहता है कि टाइकल तुम तीनों ने मुझे काफ़ी डिसअपॉइंट किया है, तुम मेरी फ़ैन हो, बट इतनी टॉक्सिक फ़ैन मुझे भी नहीं चाहिए। इसके बाद वो उन तीनों को, तीनों को हाथ घुमाकर दिखाता है और कहता है कि आज की बात मुझे ऐसे दिखे ना किसी को बुली करते हुए, तुम तीनों के लिए अच्छा नहीं होगा। इसके बाद वो तीनों वहाँ से भाग जाती हैं। अब दैट ताइजुन को लगता है कि शायद वो आयरन है और काफ़ी रोमांटिक तरीके से वो आगे बढ़ता है और कहता है कि अब हम फाइनली कपल बन ही गए। पर जैसे ही वो रिम की शक्ल दिखता है और कहता है कि क्या तुम आयरन नहीं हो और तुमने वही टी शर्ट क्यों पहनी है जो कि मैंने आयरन को दी थी।
ओह, तो आयरन ने मेरी टी शर्ट फेंक दी और तुमने उसे ले लिया, मैं समझ सकता हूँ, बट ये काफ़ी हार्ट ब्रोकिंग है, मुझे काफ़ी बुरा लगा। वो कहती है कि दरअसल वो आयरन की रूममेट है तो आयरन ने उसे ऐसे ही पहनने को दे दिया। यहाँ पर ताजुन का दिल तो वैसे ही भी टूट चुका था। यूनू को देखते हैं जो कि अपनी डांस प्रैक्टिस के बारे में सोच रहा होता है। उसका फ्रेंड उसे बताता है कि नेक्स्ट वीक हमारा फिर से ऑडिशन होने वाला है, मैं होप करता हूँ कि तुम भी हम सभी के साथ उस ऑडिशन को पास कर लो और हम सभी एक टीम बनकर एक साथ काम करें। दरअसल यूनू काफ़ी बार ऑडिशन में फेल हो चुका है, इसके बाद उसे काफ़ी डर भी लग रहा था। पर बेचारा यूनू बैठा बैठा यही सोच रहा था कि आखिर उसकी ज़िंदगी इतनी मेस्ड अप क्यों चल रही है। तभी हम आयरन के डाई हार्ड फैन को देखते हैं जो कि दूर बैठकर सिर्फ उसे ही देख रहे थे और कहते हैं कि आयरन को देख रहे हो ना, उसकी शक्ल पर बारह बजे हुए हैं, मुझे उसके लिए बहुत बुरा लग रहा है, हमारी बेचारी आयरन। तभी वो कहते हैं कि ज़रूर ये ताजुन ही होगा जो कि बेचारी हमारी आयरन को हर बार परेशान करता रहता है। तभी वो कहते हैं कि वो दरअसल किसी के बारे में भी केयर नहीं करती और वो हमारी गॉडेस है और गॉडेस थोड़ी ह्यूमंस के साथ फॉल इन लव होती हैं। और ये बात ये बात उनके मन में घुसी गई थी कि दरअसल आयरन उनकी गॉडेस है और वो बस उसके भक्त। तभी वो तीनों सोचते हैं कि ज़रूर ये ग्योनिन की वजह से हुआ होगा, बिकॉज वो उसकी नई रूममेट बनी है। इसके बाद ही बेचारी हमारी आयरन का दिमाग ख़राब रहने लगा है। आफ्टर दैट वो यहाँ पर ग्योनिन को अप्रोच करते हैं और कहते हैं कि तुम रुक जाओ, तुम आयरन को बहुत परेशान करती हो और हम आई सी एल हैं और हम तुम्हें ऐसा नहीं करने देंगे। यहाँ पर वो कहती है तो ये आई सी एल क्या है, मेरे पास एक आइडिया है, दरअसल टाइटल ताइजू के लिए है तो आई सी एल ज़रूर आयरन के लिए होगा, राइट। तभी वो कहते हैं कि तुम्हें कैसे पता चला। यहाँ पर वो कहती है कि देखो मुझे वैसे भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है बिकॉज मेरे दिन आजकल अच्छे नहीं जा रहे हैं। अब फिर वो तीनों उसे परेशान करने लगते हैं। तभी यहाँ पर उसे और भी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहती है कि अब तीनों के लिए अच्छा नहीं होगा। ज़ोर से हवाएं चलने लगती हैं और इसके बाद ग्योनरे अपना शूज़ निकालती है और फेंक कर उन तीनों को मारती है। उन तीनों को एक एक शॉट लगता है। इसके बाद वो तीनों एक एक जूते से ढेर हो जाते हैं। यहाँ पर ग्योनरिम कहती है कि मैंने कहा था ना मेरे साथ पंगा मत लेना, नहीं तो तुम्हारे लिए बहुत बुरा होगा, आगे से मुझसे दूरी रहना तो बेटर है। तभी आयरन रूम से बाहर निकलती है। यहाँ पर ताइजुन उसका बाहर वेट कर रहा होता है। तभी वो आयरन को अप्रोच करता है और वो यही करते करते गिर जाता है। आयरन जब पीछे मुड़कर देखती है तो ताइजुन बड़े पोज में खड़ा हुआ था और कहता है कि मैं तुम्हारा ही वेट कर रहा था, क्या तुम मेरे साथ चलना चाहोगी? हमेशा इग्नोर करती हुई यहाँ पर यूनू मन में सोचता है बिकॉज ये काफ़ी डिस्कस्टिंग है। तो वो कहता है कि क्या तुम मेरी म्यूजिकल पार्टी में आना चाहोगी? यूनू मन में सोचता है कि मैं पागल नहीं हूँ जो तुम्हारी पार्टी में आऊँगा। इशारों से तो वैसे बता रहा था कि नहीं वो नहीं आ सकती बिकॉज वो काफ़ी बिजी है। यहाँ पर ताइजू कहता है कि ओ वैसे भी तुम आयरन हो, तुम्हें बहुत सारा काम होगा, बट इट्स ऑल राइट, हम फिर कभी मिलेंगे। आफ्टर दैट ताइजून और क्यूनरिम एक साथ साथ क्लास में होते हैं। यहाँ पर वो सभी पियानो प्ले कर रहे होते हैं। तभी यहाँ पर ताइजून क्यूनरिम से कहता है कि क्या तुम प्ले करना चाहोगी। इसके बाद क्यूनरिम भी प्ले करती है। यहाँ पर वो सिंगिंग भी काफ़ी अच्छे से कर लेती है। इसके बाद ताइजून क्लास के बाद क्यूनरिम को अप्रोच करता है और कहता है कि तुम आयरन की रूममेट हो ना? तो वो कहती है कि हाँ। यहाँ पर ताइजून कहता है कि ठीक है, मुझसे क्लास के बाद बाहर मिलना। क्यूनरिम के दिमाग में अलग अलग ख्याल आने लगते हैं, क्या ताइजून उसे प्रपोज करने वाला है। आफ्टर दैट अब ताइजून उससे मिलने के लिए आता है, उससे कहता है कि क्या तुम मेरी हेल्प करोगी, दरअसल मैं तुमसे एक फेवर लेना चाहता हूँ, क्या तुम मेरे लिए ये पता लगाओगी कि आयरन को क्या क्या पसंद है?
इसके बाद क्या था, बेचारी हमारे ग्योनिम के सपने टूट जाते हैं और कहती है कि हाँ क्यों नहीं, तुम्हारे लिए तो कर ही सकती हूँ, ओके हो जाएगा, चिंता मत करो मैं पता लगा लूँगी। आयरन मुझसे भी ज़्यादा बात नहीं करती तो ये पता लगाना थोड़ा मुश्किल है, बट आई होप मैं कर पाऊँ। इसके बाद हम ग्योनिम को देखते हैं जो कि जो कि रूम में छानबीन कर रही होती है, फिर आयरन को पसंद क्या है। तभी उसे डांस के हुक स्टेप्स की एक बुक मिलती है। तभी वो कहती है कि तो आयरन को डांस पसंद है। उसके बाद वो और आसपास ढूंढती है तो उसे बुक में एक फ़ोटो मिलती है जो कि यूनो की थी और वो उसमें काफ़ी हैंडसम लग रहा था। तभी वो कहती है कि ये तो बिल्कुल आयरन की तरह दिखता है, क्या उसका भाई है? हाँ ज़रूर होगा, बिकॉज ये उसी की तरह हैंडसम है। आयरन तो काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल है, उसका भाई भी काफ़ी हैंडसम है। इतने में ही यहाँ पर ह्यून वो इंटर कर जाता है और वो अपनी फ़ोटो को देखता है और वो उस फोटो को लेकर वहाँ से चला जाता है। ग्योन ने उसे रोकने की कोशिश करती है बिकॉज कर्फ्यू के बाद बाहर जाना काफ़ी डेंजरस है और उसे लग रहा था कि शायद उसने आयरन को डिसअपॉइंट कर दिया। तभी यहाँ पर यूनवू अपने अंकल के पास जाता है और उनसे कहता है कि आपको पता है कि उस लड़की ने मेरी फ़ोटो देख ली और मुझे लगता है कि उसे जल्दी सब कुछ पता चल जाएगा कि मैं एक लड़की नहीं बल्कि एक लड़का हूँ, तो आपको कुछ करना चाहिए। मेरे हिसाब से तो रूम में रहना काफ़ी डेंजरस है, हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है, बट तुम्हें जब तक ये सहन करना होगा जब तक हम कोई और रास्ता ना ढूंढ लें। यहाँ पर यूनवू को काफ़ी तो गुस्सा आता है बिकॉज इसके अलावा वो कुछ कर भी नहीं सकता था। यहीं पर ग्योनरेम में बेचारी आयरन के लिए परेशान हो रही थी कि आखिर वो रात को गई कहाँ होगी, ये सब मेरी गलती है। यहाँ पर वो देर रात में बाहर खड़ी होती है, तभी भी दो आदमी आकर उसे अप्रोच करते हैं और कहते हैं कि हे ब्यूटीफुल गर्ल, तुम इतनी रात को बाहर क्या कर रही हो। इसके बाद वो उसे पकड़ कर वहाँ से ले जाने लगते हैं, उसका हाथ भी नहीं छोड़ते। इतने में ही वो चिल्लाने लगती है कि कोई है प्लीज़ मेरी हेल्प करो। इतने में ही पीछे से कोई आता है, उन दोनों को ढेर कर देता है कि पंच मारकर। आफ्टर दैट ग्योन वो ध्यान से देखती है तो उसे समझ में नहीं आता कि आखिर ये बंदा कौन है। और हम बता दें तो ये कोई और नहीं बल्कि हमारा मेन हीरो ह्यून ही है और अभी वो आयरन के फॉर्म में नहीं है, इसलिए वो काफ़ी हैंडसम लग रहा है। इसके बाद उसे थैंक यू बोलती है, लेकिन वो बंदा तो उसे जवाब ही नहीं दे सकता था। उसका वेट कर रही होती है, तभी यहाँ पर यूनो कहता है तो ये मेरा वेट कर रही है क्या, लेकिन अगर ये ऐसे ही बाहर खड़ी रहेगी तो मैं अंदर भी नहीं जा पाऊँगा, तुम्हें अंदर जाना चाहिए। इसके बाद वो अपने रास्ते चला जाता है और कहता है कि जल्दी अंदर जाओ ताकि मैं अंदर आ सकूँ। वो काफ़ी हार्ड तरीके से प्रैक्टिस कर रहा होता है, इसकी वजह से उसकी हालत काफ़ी ख़राब थी। उसके मैनेजर उसे ब्रेक लेने के लिए बोलते हैं, वो सब लेने के लिए तैयार नहीं था और कहता है कि नहीं वो प्रैक्टिस कर सकता है। आफ्टर दैट जब रूम में आता है तो उसकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी और वो उसे रात में कफ भी हो रहा था। जब ग्योन उठकर देखती है तो उसे पता चलता है कि आयरन को तो बुखार है। इसके बाद हाउस मास्टर को बताने के लिए जा रही होती है, तभी आयरन उसका हाथ पकड़ लेती है और कहती है कि प्लीज़ किसी को मत बताना कि मैं बीमार हूँ। तभी ग्योन कहती है क्या तुम पागल हो, क्या तुम्हें ऐसे ही मरना है, तुम्हें हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है बिकॉज तुम्हारा फीवर काफ़ी तेज़ है। वहाँ पर वो बेड से नीचे गिर जाता है और जब ग्योन उसे उठाती है तो देखती है कि उसका बैग नीचे गिर गया है। आफ्टर दैट वो आयरन को उठाकर बेड पर बैठाती है। आफ्टर दैट ये दोनों बेड पर बैठे होते हैं और ह्यून वो अपना सिर आयरन के कंधे पर रख लेता है। तभी आयरन को रियलाइज होता है कि आयरन तो एक लड़की नहीं है बल्कि एक लड़का है। इसके बाद वो चिल्लाने वाली होती है, इतने में ही ह्यून वो उसका मुंह बंद कर लेता है। और इसी के साथ हमारा ये पार्ट पर खत्म हो जाता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you so much guys for watching.